Let's do question number 4th of exercise 5E that is fraction question number 4th is 2 upon 9 plus 5 upon 6 4th question में हम करेंगे 2 upon 9 plus 5 upon 6 अब आप देखिए इन दोनों के denominator सेम नहीं है इसको करने के दो तरीके हैं क्या तरीका है सबसे पहले आप LCM ले लीजिए जो भी denominator में values है 9 और 6 है तो 9 और 6 का हमने LCM ले लिया या है 2 से जाएगा 9 as it is 2, 3 is a 6 then 3 से 3, 3 is a 9 and 3, 1 is a 3 again 3 से 3, 1 is a 3, 3, 1 is a 3 अब हमारा कितना आगे है 3, 3 is a 9, 9, 2 is a 18 LCM आगे हमारा 18 तो अब क्या करेंगे आप इन दोनों को like fraction में change करनेगे जो हम last exercise में करके आए है तो 2 upon 9 है 9 को 18 बनाना है इस 9 को 18 बनाना है तो किस से multiply करूँ 9 को किस से multiply करूँ कि 18 आजाए 2 से तो हमने किया इसको 2 से multiply उपर और नीचे तो यह आए है 2, 2 is a 4 upon 18 इसी तरीके से हमने 5 upon 6 को 6 को 18 बनाना है इस 6 को 18 बनाना है तो 6, 3 is a 18 तो उपर 3 से ही multiply किया तो यह कितना आ गया 15 upon 18 अब add कर देंगे देखिए अब क्या करेंगे इसकी जगे यह value रिखेंगे इसकी जगे यह value लिखेंगे तो यह आ गई 4 upon 18 plus 15 upon 18 अब देखिए दोनों के denominator सेम हो गए तो 18 लिख दिया अब उपर as it is value 4 plus 15 तो यह कितना आ गया 19 upon 18 अब उपर वाली value बड़ी है तो क्या करेंगे इसको mixed fraction में कर देंगे तो mixed fraction में कैसे करेंगे देखिए 18 से 19 को divide किया 18 1s are 18 तो यह कितना बच्चा 1 तो इसको क्या लिख सकते हैं 1 whole 1 upon 18 रइट चलिए इसका आप दूसरा pattern करते हैं और लिख रही हूँ यहां पर question लिख लेते हैं 2 upon 9 plus 2 upon 9 plus 5 upon 6 मैंने आपको एक यह method करके दिखाया लेकिन आप mostly यह वाला method यूज करिएगा क्योंकि यह आपकी बड़ी classes में भी यूज आएगा कैसे करेंगे देखिए LCM मैंने अभी पीछे निकाला था 18 आया था LCM यह देखिए यहां पर LCM 18 आया था अब 18 LCM आया है तो क्या करेंगे हमने नीचे 18 लिख लेंगे यहां पर हम LCM लिख लेते हैं यह वाला अब देखिए इसके denominator में 9 है तो 9 को 18 बनाना है तो मतलब 9 को किस से multiply करूँ कि 18 आजाए obviously 2 से तो यह जो 2 आया है उसकी multiply इस 2 में कर देंगे उपर वाले 2 में तो 2 into 2 plus बीच में plus sign है इसलिए plus अब 5 की multiplication इसी तरीके से 5 की multiplication कितने से होगी देखिए नीचे यहां क्या है 6 तो 6 की multiply किस से करूँ कि 18 आजाए इसका denominator 6 है और हमें denominator में 18 लाना है तो हम इस 6 को किस से multiply करें कि 18 आजाए जिस से multiply करना है वो यहां लिख देंगे तो यह आया 6 3 जा 18 तो यहां पे 5 की multiply 3 में अब एक चीज़ notice करिएगा जो यहां 2 आया है देखिए यहां पे उपर नीचे 2 से ही multiply की थी और जो यहां 3 आया है तो next equation में हमने 3 से multiply की थी तो इसका मतलब जो हम इसको like term बनाने में use कर रहे है number वही number हमें यहां brackets में लिखना है तो इसे ध्यान से method को समझेगा और इसको solve करिएगा क्योंकि यही method है जो आपको future में भी use करना पढ़ेगा अब क्या हो गया देखिए यह दोनों multiply में तो 2 2s are 4 4 plus 5 3s are 15 upon 18 तो इसका इतना आगया 15 plus 4 is 19 upon 18 और 19 upon 18 को अभी हमने mix fraction में किया है देखिए 1 whole 1 upon 18 तो direct लिख रही हूँ यहां आगया 1 whole 1 upon 18 देखिए दोनों answer same है कोई सा भी method करिए लेकिन कोशिश करिएगा आप mostly यह वाला method करें answer let's do question number 5th now question number 5th is 7 upon 12 plus 9 upon 16 5th is 7 upon 12 plus 9 upon 16 मैं second वाला method करी हूँ जो मैंने और के बाद वाला method बिताया था right तो कैसे करते है 12 और 16 का LCM लेते है तो वो 12 और 16 का LCM लिया 2 से जाएगा 2 6s are 12 2 8s are 16 again 2 से 2 3s are 6 2 4s are 8 again 2 से 3 as it is 2 2s are 4 again 2 से 3 as it is 2 1s are 2 and 3 1s are 3 तो LCM कितना आ गया देखे 2 2s are 4 4 2s are 8 8 2s are 16 16 3s are 48 तो LCM आ गया 48 हमेशा ध्यान रखिएगा LCM वो नमबर आता है जो इन दोनों के हमारे table में आएगा right तो अब देखे नीचे क्या लिख देंगे जो LCM में आए that is 48 अब 12 को किससे multiply करूं कि 48 आ जाए तो देखे 12 को किससे multiply करूं कि 48 आ जाए 4 से उसी 4 की multiply 7 में हो जाएगी प्लस इसी तरीके से 16 इसके नीचे 16 है तो 16 को किससे multiply करूं कि 48 आ जाए that is 3 तो 9 की multiply 3 में हो गई simple तो 7 4s are 28 plus 9 3s are 27 upon 48 तो यह कितना आ गया 8 plus 7 is 15 carry 1 2 plus 1 is 3 3 plus 2 is 5 55 upon 48 अब हमें इसे mixed fraction में करना होगा क्योंकि यह किसी भी same number से cut नहीं रहे है तो 55 यहां लिखा 48 यहां लिखा 48 ones are 48 तो कितना बज़ गया 15 में से 8 गया है is 7 तो हम क्या लिख सकते हैं इसे 1 hole quotient hole में आता है 1 hole quotient तो हम क्या लिख सकते हैं इसे 1 hole quotient hole में आता है 7 remainder उपर आता है upon 15 plus 17 upon 20 अब हमारा first step क्या होता है LCM निकालना तो 15 और 20 का LCM निकालना तो यह कितना आ गया 2 से गया 15 as it is 2 10s are 20 again 2 से गया 15 as it is 2 5s are 10 now 3 से 3 5s are 15 5 as it is now 5 1s are 5 right तो LCM कितना आ जाएगा LCM आ गया हमारा 2 2s are 4 4 3s are 12 12 5s are 60 तो LCM आ गया हमारा 60 तो हमें denominator में कितना लिख दिया 60 तो अब देखिए इस 15 की किसे multiply करूँ कि हमारा 60 आ जाए तो obviously 4 से तो इस 4 की multiply इस 4 में तो 4 into 4 plus 17 into अब 17 की multiply कैसे किसे होगी देखिए इस 20 की multiply किसे करें कि 60 आ जाए denominator का denominator से देखेंगे तो obviously 3 से तो हमने 17 को भी 3 से multiply कर दिया तो ये कितना आ गया तो अब क्या लिख सकते हैं इसको mixed fraction में देखिए 60 से divide किया 67 को तो 61 से 60 7 आ गया minus करके तो हम क्या लिखेंगे 1 whole 7 upon 60 is the answer तो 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 पूद़ तो झाल झाल